और देश की 26 पार्टियों के सभी सीनियर नेतगन आज हम सब लोग 26 पार्टियां बैंगलोर में यहाँ पे एकत्रित हुए यह दूसरी मीटिंग थी, पटना में 16 पार्टियां एकत्थी हुई थी तो यह अच्छी बात ही कि कुन्बा बढ़ रहा है आज से 9 साल पहले इस देश के लोगों ने नरेंदर मोदी जी को भारी बहुमत दे के जिताया था इन 9 साल के अंदर उनके पास मौका था, वो देश के लिए बहुत कुछ कर सकते थे लेकिन इन 9 सालों में उन्होंने एक भी सेक्टर ऐसा नहीं है जिसमें हम कह सकें कि तरक्की हुई है हर सेक्टर को बरबाद करने में उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी सबसे बेस तो है आप सेकंड क्लास की रेलवे की टिकेट लेके किसी भी ट्रेन में चड़ जाएए आपको पता चल जाएगा कि आज से 4-5 साल पहले रेलवे ठीक ठाक चला करती थी आज पूरी बरबाद कर दिया इन लोगोंने रेलवे इन्होंने एकनौमी बरबाद कर दी इन्होंने रेलवे बरबाद कर दी सारे एरपोर्ट बेच दिये इन्होंने जहाज बेच दिये आसमान बेच दिया धर्ती बेच दी पाताल बेच दिया सब को छिनों ने अपने लोगों को भेच दिया कोई कसर ने छोड़ी आज देश में हर आदमी दुखी है युवा दुखी है किसान दुखी है मजदूर दुखी है व्यपारी दुखी है इंडस्ट्रिलिस दुखी है ग्रहनी दुखी है ऐसा कौन सा विक्ति है जो दुखी नहीं है तो आज ये 26 पार्टियां हम सब लोग अपने लिए एक अत्रित नहीं हुए हम देश को एक तरफ बचाना है जिस तरह से पूरे देश के अंदर नफरत फैलाई जा रही है उससे बचाना है और दूसरी तरफ एक नए भारत का सपना लेके हम सब लोगी कठे हुए है जिसमें हर युवा को रोजगार मिलना चाहिए हर गरीब बच्चे को अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए हर बिमार आदमी को अच्छा इलाज मिलना चाहिए यह सपना लेके हम सब लोग की कठे में जहां पर ऐसा भारत होगा जहां सब सुक शांती होगी प्यार महबबत होगी और देश तरक्की करेगा ना कि देश के संसाधन जो है कुछ लोगों के लिए चंद लोगों के लिए लुटाए जाएंगे आज बहुत अच्छा डिसकुश